मनीश शादव क्योंकि हमारे साथ मौझूद हैं मनीश आपके पास क्या ग्राउन रिपोर्ट्स हैं जहां बीमार वहीं उप्चार क्या ये मुम्किन हो पा रहा है कई जगों से हम साफ तस्वीरें देख रहे हैं मुम्किन नहीं हो पा रहा है कब तक हो पाएगा इसकी कोई सं भावना देकि ताजा जिस्तिती जो बताती है कि युत्तर प्रदेश ने माना है कि 28,000 गाओं में संक्रमण का जो इस तरह है वो बड़े पैमाने पर है उन 28,000 गाओं में CSC PSC को अगर वहां के हालात को देखे तो वहां पर कोई विवस्ता नजर नहीं आती कि COVID संक्रमण का लोग वहां से इलास का फायदा ले सकें लोगों को या तो शहर आना पड़ता है या फिर बीच में जो निजी एस्पताल होते हैं उनके चकल लगाने पड़ते हैं या फिर अपने घर पर ही कुछ लोग सरदी जुका बुकार का टीटमेंट लेते रहते हैं कुछ ठीक हो जा लेकिन वह इतनी जल्दी मुम्किम नहीं होता बहुत दूरगामी फैसला है दूसरा तीसरी लहरे से पहले हर जिले में पीडियाट्रिक जो केर यूनिट है वो भी बनाने की बात कई गई है और 20 जून से पहले मुक्यमंत्री की आदेस है कि हर जिले में वह बन जाए तो अभी भी अगर फैसले लिये जा रहे हैं उन्हें ठंक से लागू किया जाए तो बाकी जो बची आबादी है चुकि अभी संक्रमण का इस तर कम नहीं हुआ है गाओं में लगातार सरदी जुखाम बुखार से लोग परेसान है और कई लोगों के लिए जानलेवा हो रहा है तो अगर अभी से भी जो… लेविल पर भी जागरूखता दिखाई वियापारियों ने बाजार खुद बखुद बंद कर दिये और आज वियापारियों के इस खदम की पीम मोदी ने अपने संबोधन में तारीफ किये उन्होंने ये कहा है कि क्राउट मैनेजमेंट पर बनारस में जिस तरह से फोकस कि या वो बाकी शहरों के लिए भी नजीर है प्राइवेट अस्पतालों में बनी इन्फोस्मेंट कमिटी इससे भी काफी लाब हुआ है इस बात का जिकर किया पीम मोदी ने अस्पतालों में ऑक्सीजन की बहतर सप्लाई की गई हाला कि ऑक्सीजन की किलत की खबरें भी यू पिछले कुछ संबोधनों में इस बात का जिकर कर रहा है कि छोटे छोटे माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाये जाना बहुत जरूरी है और जहां लोग बीमार हों वहीं पर उनका उपचार कराया जाए खास तोर पर ये मंत्र भी पीम मोदी की तरफ से दिया गया है और कु कुमार अभी हम सब सुन रहे थे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का संबोधन और पीम मोधी ने भी जैसा की उम्मीद जताई जा रही थी कि ब्लैक फंगस का आज कुछ जिक्र हो सकता है तो वो भी हुआ और ब्लैक फंगस को करोना के साथ साथ देश के लिए एक बड़ी चनौती पीम ने भी बताया है कि शित्रूप से समेर इसको समझना होगा पिछली बार जब कोरोना की लहर आई थी तो उस वक्त भी ब्लैक फंगस के के सिस हुए थे लिकिन जितनी के सिस कोरोना के हुए थे उस अनुपात में अगर इस बात की बात करें तो चुकि इस बार क पीक बहुत जादा था केसे जादा हुए हैं तो उसका रिप्रकर्शन भी जादा हुआ है और ब्लैक फंगस के केस कई राजियों में दिख रहा है जिसमें दिल्ली भी शामिल है ऐसे में इस चीज के लिए पूरी तरीके से तयार होना पड़ेगा क्योंकि जो कोरोना के मरी तो थीक हो जा रहे है उन्हीं में ब्लैक फंगस हो रहा है तो हमने देखाए कि करो न पीक तरीके से देश आगाह कर रहे हैं और पूरे हिल्शस्टम को वे इसके लीए कि अभी से अगर हम तैयारी करेंगे तभी जाके आने वाले दिनों में हम थर्ड वेब से निपट पाएंगे क्योंकि हमने देखा फर्स्ट वेब के बाद दिल्ली में बड़े जो आस्थाई अस्पताल है उसको हटा दिया गया था उसका खामियाजा कितना भुगतना पड़ा चतलपूर में आपको याद होगा कि दस जार बेट का जो था उसको हटा दिया गया और भी कई सारे तो अभी जो प्रधान मंत्री कह रहे है उसका मतलब साफ है कि जो भी टेंपरोरी आग्मेंटेशन किया गया है देश में अस्पतालों के निर्मान और दूसरी चारी चारी परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार राद दस बजे टीवी नाइन भारत वर्ष पर